नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर ललीत कुमार गंगेले अपने चैनल के एक और वीडियो में आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ आज का जो एम है जो कि इस वीडियो के लाइक के लिए मैंने रखा है वो है 500 लाइक तो उमीद है आप सब लोग इसको पूरा करा देंगे और दोस्तों आपसे सब विनम्र निवेदन है कि अगर आप इस चैनल को इस कंटेंट को हमारी बताई हुई बातों को पसंद करते हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें और कमेंट करें और कमेंट सेक्षन में जरूर जाकर के मुझे बताएं कि आप भविश्य में होमियोपैथिक और मेडिकल फिल्ड में किन टॉपिक्स के बारे में वीडियो को देखना चाते हैं मैं जरूर उ अपने इस वीडियो के उपर जो है एनल फिशर के बारे में कि एनल फिशर या फिशर इन एनो क्या होता है और इस वीडियो की शुरुआत हम एक बहुत बड़े सवाल के साथ करते हैं जो कि है वाट कॉसे ब्लीडिंग एंड पें फ्रॉम यर बट कि आपको अपनी रेक्ट और बायलॉजिकल मतलब जो होता है फिशर मतलब दरार तो जब भी हमको एनल एरिये के अंदर दरार पड़ जाती है एनल औरिफिक के पास गुदाद्वार के पास जब हमको दरार पड़ जाती है तो उसको हम कहते हैं एनल फिशर और वो फिशर ही रिस्पॉंसिबल होता है most cases के अंदर laterin के दोरान blood जाने का मतलब bleeding का और motion के दोरान pain और motion के बाद जलन जैसा दर्द होने का वही एक कारण होता है और सबसे common कारण वही इस slide में आप देख पा रहे हैं कि जिस तरह से लोगों की area फट जाती है जब इसी तरह का crack उनके anal region में anal orific के पास पाया जाता है तो उसको हम कहते है अनल फिशर अब यह जो है यह एक डाइग्राम है इसका यह biological डाइग्राम से बताता हूं कि यह जो है यह पूरा का पूरा हमारा rectum है यह rectum की वाल है यह अंदर rectal cavity है जहां पर स्टूल का डिपॉजिशन होता है और यह जो आपको यहां पर क्रेक दिख रही है हम लोगों की यह जो रिजस दिख रही है यह anal canal कहला और जब anal canal के ऊपर और इफिक के पास दरार पड़ती है तो इस दरार को हम कहते हैं anal fissure anal fissure is a tear or crack in the anal canal it is usually associated with the bleeding irritation, inflammation, and pain ठीक है अब आगे चलते हैं अगर हम पर rectal examination करेंगे एक प्रशार इनो के पैशेंट का तो हमें कुछ ऐसी चीज दिखेगी यह है और यह जो चीज आपको दिख रही है दरार जैसे यह जो दरार है इसको हम कहते हैं एनल फिशर इनल फिशर इनल के जो केस होते हैं आपने एक चीज बहुत कॉमनली सुनी होगी कि फिशर और पाइल से के अंदर हमको पाइस देखने को मिलती है उसका खुलासा आज मैं इस वीडियो में करने वाला हूँ इस डाइग्रम को ध्यान से देखिए यहां पर आप देख रहे हैं कि एक्यूट एनल फिशर मतला एक्यूट जो कुछ दिन पहले ही एनल फिशर बनी ही तो उसके अंदर ह फट गया वहां से वापस से हार्ड मोशन के कारण फिर से वो हील हुई और जब यह सालों तक होता है तो यहां पर आप देख रहे हैं कि क्रॉनिक फिशर के अंदर यहां पर फाइब्रस टीशू बन जा और इसी फाइब्रस टीशू के कारण एनल रीजन में सेंटिनल पाइ और दोस्तों इस वीडियो में में फिशर को अच्छे से समझाने के लिए आपको संक्षिप तुम्हें बताऊंगा कि वाट आर फिशूला को कि जब तक लोग जनरल इन तीनों को एक ही बीमारी में ले लेते हैं या फिर मिस कंसेप्ट करते हैं अपनी बीमारी को कि हो कुछ कुछ रहा है वह पता कुछ रहे हुँ उनको यहीं नहीं पता कि मीफिशर क्या होती है और ठाट पाइल्स क्या होता हूं तो फिशर को अच्छे समझने के लिए हमको बाकी जो दो चीजे हैं पाइल्स भी समझना पड़ेगा वो मैं आगे आने वाले वीडियो के पार्ट मे तो वो कहलाता है फिशर और जब उसी एनल रीजन की औरिफिक के आसपास जब वहां की जो रक्त वाहिकाएं होती है अब आप देख पा रहे हो कि यह पाइस जो होती है और जो सेंटीनल पाइस इससे पहले वाली मैंने उसके अंदर आपको बताई थी यह तो फिशर के अंदर बार बार फिशर कटना और हीलिंग के कारण फाइब्रोसिस के कारण यह उठ जाता है तो यह पाइस जैसा दिखता है और इसका नाम सेंटीनल पाइस है इस इस नौट द ऑथेंटिक पाइस और और ऑथेंटिक पाइस यह है ऑथेंटिक पाइस में क्य पास में जब कोई blood vessel सूचती है और वो बाहर की तरफ protruded रहती है तो इसको कहते है external pile से external hemorrhoid और जैसे कि आप समझ पा रहे हैं कि ये blood vessel are prone to bleed एक अक्सर bleed कर जाती है तो इसलिए piles के patient के अंदर भी bleeding का phenomenon होता है और fissure के patient के अंदर भी bleeding का phenomenon होता है but difference is that कि जो fissure के अंदर जो bleeding होती है that is associated with the pain तो कि वो जो दरार होती है उसमें सुई चुबने जैसा stitching pain घंटों तक रहता है कई बार दिन बर रहता है कई बार वो pain इतना होता है patient bed भी नहीं तो this is the difference between the piles and fissure okay अब अगे चलते हैं तो यहां पर आप देख पा रहे हैं एक और diagram से कि यह हमारा large intestine है large intestine का end का हिस्सा जो होता है वहां पर होता है rectum यह rectum को इतने हिस्से को maximize करा है यह हमारी rectal cavity है जहां पर हमारा मलिखटा होता है यह हमारी anal canal है और यह जो है वो दरार है जो दरार फटत होता है पर यह piles नहीं है sentinel piles होती है मैं बस आपको यह बताना चाहते अब आगे जाएं अब में चीज है जो misconception है सबसे पहलो उसको हटाते हैं लोगों का कि भाई पाइल एक चीज होती है यह अलग-अलग चीज होती है तो इसका सीधा से जवाब है they are different pathologies and differ in their symptoms and method of treatment यह तीन यह फिर हीमरोइट और फाइल और फिशुला इन एनो तो यह तीनों अलग-अलग होता है मैं आगे ही बता चुका हूं यहां पर डेफिनेशन वाइस समझने कि फिशर इस दा क्रेक और कट इन अनल और और इफिक आइदर डीप और सूपरफिशियल मतलब फिशर क्या होता ह काट या क्रेक होता है और कुछ नहीं हो वाट इस पाइल और हमरोइट यह होती है इसको हम कहते हैं और जो फिशुला है आपको आगे आने वाले पार्ट में बताता हूं कि फिशुला क्या होता है बॉयल या एपसेस मतलब एक थोड़ा होता है जो कि इन दा रीजन आफ एन और जिसके अंदर एक फिशुलास ओपनिंग होती है आइधर इनल केविटी और इसकी नियर न मतलब चर समझ गये पाइल समझ गया बचा फिशुला समझ लो फिशुला क्या होता है कि जो एनल रिंग होता है एनल रिंग के आसपास के एरिये में जब कोई बॉयल या फिर ए एनल केविटी में खुल जाए तो अब यह कहलाएगा यह फिशुला नहीं कहलाएगा तब यह कहलाएगा पैरी एनल एपसेस आपने कई रिपोर्ट्स में देखा होगा कई पेशेंट को होगा भी मेरे वीवर्स को है न और जब आपके अंदर की तरफ होड़ा है मतलब एनल तो फोड़ा अब फोड़े की ओपनिंग कहा हो रही है उससे यह डिपेंड करता है कि वैदर इट इस फिशुला और वैदर इस पैरी एनल एपसेस वह आगे बताता हूं ठीक है अब यहां पर इस स्लाइड में आप समझ लीजिए कि आप तीन चीज देख रहे हैं आपने प फिशर मैं आपको बता चका हूं कि यह जो दरार होती है यह जो दरार होती है इसको फिशर बोलते हैं ब्रही से रहार की तरफ निकलने लग गया मतलब इसमें पोड़े ने बहार बहार आते ऊए जश्ट आनल और एक बगल से रास्ता निकाल लिया और यहां से साल होता कि इसमें पस निकलता रहता फिश्चुला के पेसेश को पेशेंट को तो इसको कहते हैं हम भगंदर अब मैं टीनों के नाम अलग-अलग बताता हूं शुद दिन्दी में पाइस मतलब बवासीर ठीक है फिशर मतलब फिशर ही बोलते हैं फिशर का हिंदी मेरे को नहीं पता और फिश्चुला मतलब भगंदर कहलाता है मतलब यहां पर फोड़ा बना फोड़े ने बहार के बहार रास्ता और आगे के फ्लाइड में और अच्छे से समझो गया ठीक है यह वापस से पाइस का एक्जामपल है यह वाटर दा इंटरनल यह जो अंदर क पूले तो इंटरनल पाइस एक्टरनल पाइस ठीक है अब आप यहां पर समझो यह बहुत अच्छे एक्जामपल है फिश्चुला को समझने के लिए मैंने आपको बताया था कि फोड़ा है फोड़ा यहां पे भी है यह फोड़ा है फोड़े ने अंदर के अंदर एक रास् चुड़ गया कहां पे रेक्टम से होता हुआ और एनस के जश्ट बगल से निकल रहा है तो इसको बोलते हैं हम फिश्चुला दोनों में फरक है ठीक है फिश्चुला कब बनता है जब एक एपसेश ड्रेन हो जाता है और एपसेश खतम होने के बाद यह रास्ता बच जाता इसको कहते हैं फिश्चुला और एपसेश कब है जब यह अंदर के अंदर यह भार के बार ड्रेन हो रहा है तब यह कहलाएगा परियानल एपसेश भविश्य में हील होगा तो यह बहुत ज्यादा चांसे थे कि यहां पे भी एक फिश्चुला बने और यह प्लेन क्रैग य आप इसको अच्छे से समझ पाएंगे तो आ गया जाते हैं क्या कारण है सबसे पहला फर्स्ट पॉइंट हार्ड इस्टूल विद द प्रोलॉंग कॉंस्टिपेशन इस सिंपल इस फिश्चुल होने का बस एक कारण होता है कॉंस्टिपेशन के साथ एक और पॉइंट इसम कॉंस्टिपेशन तो हार्ड इस्टूल विद प्रोलॉंग कॉंस्टिपेशन इस दे मेन कॉस ओफ फिशरी नहीं और आज की तारिक में बहुत ज्यादा यह लोगों के अंदर है को कि लोग फाइबर नहीं खाते हैं ठीक है जो हमारी सहत को फायदा करता है वो सब हम खाना एक्सेस इंटेट कॉफ नॉन वेजिटरियन डाइट इस दे थर्ड मोस्ट इंपोर्टेंट कॉस ओफ फिशरी नहीं बहुत जादा नॉन वेज का सेवन करने से हमारा इंडाइजेशन होता है वो प्रोटीन होता है तो है भी होता पचाने में नॉन वेज खाके हम इंटरनल इसके कारण भी हमको फिश्चुलाइन एनो फिशरी नेनो सौरी होता है पांचवा कॉज आजकल बहुत इंपॉर्टेंट बहुत कॉमनली देखने में आ रहा आफ्टर डिलेवरी या पार्चुरेश की डेलेबर होने के बाद मतलब दिलेवरी बच्चा होने के बाद जनरल जो नली पेराज होती है जो पहली बार माँ बन रही है उनको फिशर वगरे हो जाती है जो च्छटा कॉज है यह आगे चलते हैं अब गुड न्यूस क्या है गुड न्यूस यह है कि अनल फिशर आर ट्रीटेबल यह सिर्फोमियोपैथिकली आप इनका बहुत अच्छे से स सफलता पूर्वा कर सकते हैं यह बड़ा एक अजीब सा पॉइंट है कि हम बात कर रहे हैं ट्रीट्मेंट की पर ट्रीट्मेंट में वी आर पॉइंट ऑफ प्रिवेंशन अगर हम ऐसा खाना खाए को कि फिशर के होने का सीधर रिलेशन खाने पीने से हैं कि दोस पीपल जो रिच फूट खाते हैं धाबे स्टाइल का खाना खाते हैं उनको फिशर बनता तो फिशर को होगा या नहीं होगा यह हमारी प्रैक्टिस पर ज्यादा निरभर करता है और जो टेंडेंसी है वो हम खुद अपनी आदातों से बनाता है तो यहां पर हम इसके ट्रीट्मेंट म तो जो इसके अनुसरण करेगा इसको फिशर होने के चांसे कम होंगे हमको बैलेंस डैटीमेंट यहां अगर अगर हम अपती डाइट पर कंट्रोल कर लेंगे अब हम यहां पर बार बार डाइट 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 की बात कर रहे हैं तो आगे हम देखते हैं कौन सी डाइट हमको लेनी है पहला हम देखेंगे डॉन्ट सम्कु जो नहीं खाना जैकि नॉन वेजिटेरियन डाइट इस वन हमको बहुत पसंद है यह खाने है और इसकी आदत के कारण हम फिशर हो सकते हैं तो हमको इनको आवाइट करना है अब क्योंकि हमको मोशन के दौरान स्पाइस जैसा लगता है ऐसी जलन पड़ती है जैसा कि हमको मिर्ची लग गई ठीक है ना तो यहां पर मिर्ची जो है यह फाइबर्स हैं जो कि कोई को पसंद नहीं खाना अगर हम फाइबर्स यह भी फाइबर्स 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 सिर्फ फाइबर्स से आपको सिर्फ फाइबर्स खाने की आदत से ही आपको फिशर की बीमारी से निजात मिल सकता है अगर आप इलाज कराएंग थे यह अलोपेथिक त्रीट मेंट कर देंद परिंदब देंट एफ लिग्यौ अपको तुन को लूजका करने लिए यूजका जनक्रिमा फिन खेयर और यह जब आपको उससे भी रिलिप नहीं तो आपको पेंज जो हैर नहीं होता तो यह आपकोज़ला देते हैं कि आप दुकर हैं तीनों का कोई उप्चान और फिशर दे डू फिशरेक्टॉमी एंड फॉर फिश्चुला दे डू फिश्चुलेक्टॉमी तो यह हो गया अलोपैथिक ट्रीटमेंट अब दोस्तों होमियोपैथिक ट्रीटमेंट ज्यादा लंबी बात नहीं करेंगे यह जो तीन मैडिसि फिशर का प्राबलम है जिन को खुद को फिशर का प्राबलम नहीं मेडिसिन को होमियोपैथिक मेडिकल स्टोर से घया को घरिग चार चार बोली तीनों का 5-5 मिनिट के गैप से दिन में 3 बार सेवगन करें मिराम चैलेंज है आपको कि आपको सक्षिच का प्रॉबलम कुछ महीनों में चला जाए कुछ महीनों का इलाज इसमें हमको करना पड़ता है तो तीन medicine है वो है acid nitric 200, ratania 200 and graphitis 30 तो ये medicine unconditionally काम करेगी अगर वो case fisher in no का है बट confirmation कर लीजिए कि आपको fisher in no ही है तो दोस्तों उमीद करता हूँ इस वीडियो से आपको काफी जानकारी मिली होगी और आपको काफी फिशर का concept और फिश्चुला और खासकर पाइल्स का concept clear हुआ होगा मैं सोच रहा हूँ कि इसके बाद मैं पाइल्स का और फिश्चुला का एक separate वीडियो बता बना दूंगा जिसके अंदर मैंने भी पाइल्स का यह बताया कि पाइल्स तो